Admit card जारी हो चुके हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपका एग्ज़ाम शेड्यूल है, तो जो पहला पेपर होगा चौदह मई को, वो साढ़े नौ बजे से लेकर साढ़े ग्यारह बजे के बीच में होगा। यह जनरल स्टडीज़ का पेपर है। और इसके बाद अगर आप देखेंगे तो सेकंड सेकंड पेपर यानी कि जो सी सेट का पेपर होगा वो ढाई बजे से लेकर साढ़े चार बजे के बीच में करवाया जाएगा। इसका सब्जेक्ट कोड ट्वेंटी फोर है, जो कि आपको वहाँ पर डालना होगा। जनरल स्टडीज़ सेकंड पेपर यानी कि इसी को सी सेट कहते हैं और यह मात्र नेचर में क्वालिफाइंग होता है। सौ प्रश्न आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे और जो पहला पेपर होगा फर्स्ट पेपर जीएस का, उसमें कुल 150 प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो आपको बताना चाहेंगे कि कुल इक्यावन जिलों में परीक्षा हो रही है। चौदह मई को परीक्षा होगी। कुल बारह सौ इकतालीस परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं और कुल पदों की संख्या अभी जो डिक्लेयर है वो 173 है, लेकिन विश्वास रखिए कि ये पद लगभग 250 प्लस तक जाएंगे। तो यहाँ पर दो पालियों में परीक्षा आपकी हो रही है। आपका जो Admit card है उसको ध्यान से एक बार पढ़ लीजिएगा और उस पर जो अनुदेश नीचे दिए गए हैं उसका पालन करना ये तो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है कि अनुदेश आप ज़रूर पढ़ें। जब आप एग्ज़ाम देने जाएं तो आप दो फोटो और आईडी प्रूफ, आईडी प्रूफ में driving licence, passport, PAN card, voter identity, central या स्टेट गवर्नमेंट का जो आईडी कार्ड होता है या फिर आधार की मूल प्रति और एक छाया प्रति लेकर आपको जाना है। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि आपको दो फोटो भी लेकर जाना है। जो फोटो आपने अपलोड किया है वही दो फोटो आपको लेकर जाना है। गलत उत्तर देंगे तो नेगेटिव मार्किंग भी है, ये बात भी ध्यान रखिएगा। और कोई उम्मीदवार अगर एक से अधिक उत्तर देता है तो इसे भी गलत उत्तर माना जाएगा। ठीक है, और आपको एग्ज़ाम में केवल काली इंक के अतिरिक्त अन्य किसी इंक का प्रयोग नहीं करना है। तो डार्ट पेन लेकर जाना है आपको, बाल पॉइंट पेन, वो भी ब्लैक, ओनली ब्लैक। ठीक है, इसके अलावा अंतिम आधा घंटा में किसी अभ्यर्थी को परीक्षा कक्ष से बाहर निकलने की अनुमति नहीं रहेगी। और बाकी चीज़ें आप लोग पढ़ लीजिएगा और कोशिश करिएगा कि कुछ भी गलत ना होने पाए, क्योंकि मिटाना बड़ा मुश्किल होगा। दो फोटोज़ भी लेकर आपको जाने होंगे। देखो फ्रेंड्स, जो लोग पिछले दो तीन महीनों से मेरी बात को फॉलो कर रहे हैं तो मैंने आपको बताया था कि कौन-कौन सी किताबें आपको पढ़नी चाहिए। अब फ़िलहाल किताबें पढ़ने का वक्त नहीं है, लेकिन अगर अभी भी आपकी तैयारी, मतलब अपनी तैयारी से आप संतुष्ट नहीं हैं तो आप एक काम करिए कि मैं आपको बता रहा हूँ कि दो हज़ार बारह से लेकर दो हज़ार बाईस तक का जो पुराना क्वेश्चन पेपर है यूपी पीसीएस का, इसको अच्छे से लगा लें। इसके लिए कोई भी एक बुक आपको मार्केट से मिल जाएगी, वो बुक ले लीजिएगा और हर प्रश्न का उत्तर पढ़ने के बाद उसकी व्याख्या भी पढ़ते जाइए। कोशिश करिए कि कम से कम दो बार आप इतना कर लें, ठीक है। इसके अलावा करंट अफेयर के बारे में बात करें तो आप प्रयास करिए कि नवंबर से लेकर पंद्रह अप्रैल तक का जो करंट है उसको अच्छे से पढ़ लें। लेकिन अगर इतना पॉसिबल नहीं हो पा रहा है तब आप ऐसी कंडीशन में जनवरी से लेकर पंद्रह अप्रैल तक का जो करंट है उसको कई बार पढ़ लें। अगर जो मोटी मोटी पत्रिकाएं मार्केट में अवेलेबल हैं अगर उनको आप नहीं पढ़ पा रहे हैं तो मैंने इसके लिए एक जिस्ट तैयार किया है, ठीक है। तो जिस्ट आपको मिल जाएगी, तो आप इसके द्वारा दिसंबर से लेकर दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल का पूरा जिस्ट आपको अवेलेबल कराया गया है। तो बहुत कम पेजेज हैं, इनका प्रिंट आउट ले लीजिए और इसको कई बार पढ़ डालिए। इसमें से कुल मिला के लगभग जो तीस से पैंतीस प्रश्न आएंगे तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि पच्चीस प्रश्न तो आपको मिल जाएंगे, ठीक है। पच्चीस प्रश्न से ज़्यादा ही मिलेंगे, कम नहीं मिलेंगे। मैं दावा पूरे का इसलिए नहीं कर रहा हूँ कि कोई नहीं कर सकता, इतने प्रश्न भी बहुत ज़्यादा होते हैं। अगर आप मतलब कम पढ़ के इतना करते हैं तो फिर ठीक ठाक ही पोजीशन है, ठीक है। नहीं तो अगर आप पूरा डिटेल पढ़ना चाहते हैं तो इसके लिए हमारी जो फुल पीडीएफ है उसको भी आप पढ़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, मतलब तीन काम आप ज़रूर कीजिएगा। पहली बात तो ये कि दो हज़ार बारह से लेकर दो हज़ार बाईस तक का जो पुराना क्वेश्चन पेपर है उसको लगाइए। दो हज़ार तेईस में जो भी परीक्षाएं हो रही हैं अक्टूबर दो हज़ार बाईस से लेकर अक्टूबर दो हज़ार बाईस से लेकर दो हज़ार तेईस तक जो भी परीक्षाएं हुई हैं उसमें जो जीएस के प्रश्न हैं उसको देख लीजिएगा, ठीक है। और पॉसिबल हो तो अब देखो टेस्ट सीरीज लगाने का समय नहीं है। हाँ, अगर कोई आपको टेस्ट सीरीज मिल जाए तो प्रयास करिए कि उसका कम से कम एक दो बार मतलब घड़ी देखकर, ठीक है, टू आवर टाइम सेट करके जो टेस्ट सीरीज है एक दो टेस्ट सीरीज लगा लीजिए। उससे क्या होगा कि आपका जो एग्ज़ाम में करेज रहेगा, कॉन्फिडेंस वो बना रहेगा। और जो जिस्ट है या फिर जो भी करंट अफेयर आपके पास, जो भी किताब आप यूज कर रहे हो, मैं जिस्ट के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, मतलब कोई भी करंट हो उसको दो तीन बार पढ़ लीजिए। तो लगातार आपको जो है मतलब जितना आप पढ़ सकें उतना समय दे दीजिए। चौदह मई ये डेट फिक्स है और आपकी परीक्षा चौदह मई को हो रही है। सभी को बेस्ट ऑफ लक।